तो जैपूर के बाद इमानुवल मेंक्रो दिल्ली आएंगे इमानुवल मेंक्रो के भारत दोरे को लेकर इस वक्त पाकिस्तान और चीन दोनों बहुत परेशान है बहुत खौफजदा भी कहे जा सकते हैं इसकी दरसल वजह जैपूर वाली मेटिंग नहीं है बलकि दिल्ली में होने वाली बड़ी डील है जिसकी वजह से पाकिस्तान और चीन की सेना को जोकना रहने का ओर्डर तक मिला 26 जन्वरी को करतव विपत पर जमीन हिले की आजमान चौंकेगा भारत के बड़े हथियारों को देख कर दुश्मन कापेगा सवाल है कि वो कौन से टॉप 10 हथियार है जो 26 जन्वरी के परेड में भारत दिखाने जा रहा है हथियार नमबर एक T-90 टैंक थियार नमबर दो MR-CM यानी मध्यमदूरी की एर डिफेंस मिसाई हथियार नमबर तीन पिनाका मल्टी बैरल रॉकट लॉंचर हथियार नमबर चार रचंड अटैक हेलिकॉप्टर हथियार नमबर पांच नमिका यानी नाग एंटी टैंक मिसाईल कैरियर बाकी के पांच हथियार आगे दिखाएंगे पहले देख लीजिए कि इन हथियारों ने फौज को कैसे हथोड़े वाली ताकत दे दी है ऐसा हथोड़ा जिसके वार के बाद दुश्मन फिर उठने की हिम्मत नहीं करेगा वो दम तोड़ देगा टी नाइंटी टैंक से लेकर पिना का मल्टी बैरल रॉक लॉंचर और प्रचंड हेलिकॉप्टर से लेकर बुनाव एंटी टैंक सिस्टम ये सब हथियार मिलकर ऐसी पायर पावर देते हैं जो किसी भी स्ट्राइक कोर की सबसे बड़ी ताकत कही जाएगी यानि मैन पावर के साथ मशीन पावर क्योंकि इसमें वाजियों के साथ टैंक भी आर्टलेरी भी, अटैक हेलिकॉप्टर भी, एंटी टैंक सिस्टम भी और दुश्मन के हमले के रोखने वाली एर डिफेंस मिसाइल भी इनमें पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लाँचे के लिए अब नया रॉकेट तयार किया जा रहा है ऐसा रॉकेट जो 200 किलोमेटर तक वार कर सके अभी इसके रॉकेट 45 किलोमेटर वाले रीच के हैं और उन्हें 75 किलोमेटर तक बढ़ाने की बड़ी पहल की गई लेकिन पिनाका जब 200 किलोमेटर तक हमला करेगा तो ये किसी मिसाइल भांचर से कम नहीं होगा ठीक वैसे ही जैसे अमेरिका का हाइबार्स मल्टी रॉकेट सेस्टम गंकंत्र दिबस पर LCH भी उड़े यानि ग्रचंड अटैक हलिकॉप्टर ये जमीनी टागेट हवाई टागेट दोनों पर हमला कर सकता है इसमें एंटी टैंक मिसाइल भी लगी रॉकेट भी लगे और एर टु एट मिसाइल भी लगी हुई यानि ये गोली भी बरसाता है ये रॉकेट की बहुचार भी करता है ये गाइड़न मिसाइल से भी हमला करता है टैंक तो टैंक ये दुश्मन के हेलिकॉप्टर और जोन के अलावा एक रेंज तक उसके विमानों के भी मार सकता है इन सब के साथ टैंक पावर में सबसे फुर्टी लेट T-90 पर भी सब की निगाह है भारत के पास 4000 से ज्यादा टैंक है और इनमें सबसे ज्यादा तादा T-72 टैंक की है यानि करीब 3000 भारत के पास करीब 15 सो T-90 टैंक है जबकि अरजन टैंक की तादाद 124 से 1.500 की बीच है टैंकों की तादाद या इनको आधूनिक बनाने के लिए लगातार काम चल रहा है क्योंकि भारत के दो बड़ो सी मुल्क चीन और पाकिस्तान की कारस्तानियों का लेखा जोखा धोखे वाला है इसलिए गनतंत्र दिवस पर बड़े हथ्यार दिखाए जाते हैं बड़े खतरनाक फाइटर जेट टोड़ाए जाते हैं इस बार भी वायुसेना 54 विमानों के साथ दिल्ले के आस्मान को उस तूफानी गड़गड़ा हट से भर देगी जिसकी गूंज इसलामाबाद और भीजिंग तक पहुंचे गी इस बार भी 26 जनवरी से पहले उत्तर भारत के तमाम एयर बेस बहुत ज्यादा एक्टर अमबाला से लेकर सिरसा और आदमपुर से बरेली तक बहुत हलचल हैं यह वो एयर बेस हैं जो पाकिस्तान और चीन दोनों के खिलाब सबसे खास एयर बेस माने जाते हर तरफ तयारी देखने लाइक है इसलिए अब बागी के पाँच हत्यार भी देख लीच जो गंतनत्र दिवस की परेड में दिखाये जा रहे टॉप टेंग वेपन सस्टम में शामिल है हत्यार नमबर 6, C-17 Globe Master, हत्यार नमबर 7, Rapal Fighter Jet, हत्यार नमबर 8, Sukhoi 30 MKI, हत्यार नमबर 9, Jaguar, हत्यार नमबर 10, MiG 29 और साथ में धिमानों को उड़ाने वाले पाइलेट 26 जनवरी को वायू सेना अपना मेगा शो दिखाने जा रही, इस बार फ्लाइपास्ट में एरफोर्स के 54 विमान उड़ेंग, जिसमें फ्रांस के जट भी शामिल होंगे भारतिये वायू सेना से 39 विमान तो फाइटर जेट होंग, 8 ट्रांसबोर्ट विमान होंग, 13 हेलिकॉप्टर होंग वायू सेना ने खासतोर से बताया है कि इस बार एरफोर्स के विमान बायो फ्लीम वाले इंधन की ताकत से उड़ेंग, इस बार फ्लाइपास्ट में महिला शक्ती देखनी को मिलेंग, 15 महिलाएं इस बार विमान उड़ाएंग, और इन में 6 महिलाएं तो पाइटर जेट प सामिल हूंगा इस बार करतब्वे पत पर परेड का हिस्सा बनेंग, बड़े बड़े डायर वाली ये गाडियां बुलिट प्रूफ ये ऐसे इलाके में जा सकती, जहां गुजरना आसान में, जंगलों, खेतों, एंकाउंटर के दौरान ये गाडियां काम आएंग दिल्ली के हर खास कोने पर पुलिस की नजर CCTV आक्टिव 24 सो घंटे मॉनिटरिंग हो रही, क्योंकि 26 जनवरी ऐसा मौका है जब भारत की राजधानी दिल्ली आतंग बादियों के टागेट पर भी होती है इस वक्त दिल्ली की सुरक्षा इतने लिवल पर बढ़ा भी गई है कि पूरी राजधानी के दृष्छ किले की दरहा नजर आ रही है दिल्ली में हर खत्रे से निपटने की तैयारी है, ये तैयारी जमीन पर भी है, आसमान में भी है, पानी पर भी है दिल्ली में यमुना के आसपास भी नज़ा रखी जा रही और इसके लिए बोग पेट्रोलिंग 24 सो पीटे जारी है हालकि आतंकवाद के सप्लायर पाकिस्तान पर नज़ा रखने के लिए बीओ के को लगातार मॉनिटर करने की जरूरत है और एलोसी पर ये काम सेना लगातार कर रही है 24 सो घंटे कर रही है मौसम कैसा भी हो वर्फ हो या फिल मुश्किल से मुश्किल हाला ये जम्मू कश्मीर में गुरेज सेक्टर की तस्वीरें और यहां राइफल लेकर दुश्मर पर रखने के अलावा कोई रास्ता नहीं है रूस में बनी ड्रेगुनोग स्नाइपर राइफल लेकर ये जवान दिन रात ऐसी पुजीशन में रहते हैं यही वज़ा है कि गुस्पैट काबू में रहती है और इसका असर दिल्ली पर भी पढ़ता है क्योंकि लोसी से गुस्पैट नहीं तो समझ लीजिए कि आतंगवादियों के एंट्री नहीं इस वक्त कश्मीर से लेकर कन्या कुमार और गुजरात में भुज्च से लेकर अरुनाचल प्रदेश के आखरी कोनी तक लगातार पहरा दिया जा रहा है जमीन पर भी और आस्मान में भी झाल